Hey guys, welcome to our channel. My name is Afsar and you watching Technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा WhatsApp के तीन ऐसे अपडेट जो कि अभी हाल फिलहाल के अंदर ही लॉन्च हुए हैं और जो अपडेट शायद उसमें से कुछ अपडेट आपके काम आ सकते हैं और कुछ अपडेट्स मेरे हिसाब से काम में नहीं आ सकते, क्योंकि गाइस मैंने यहाँ पर जब उन अपडेट्स को देखा तो मुझे एक ही बात पता चली कि इसमें से जो कुछ अपडेट है वो बिल्कुल भी काम की नहीं है, वाहियात अपडेट है। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि वो तीन अपडेट कौन कौन से है। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको एक बात कहना चाहूंगा, अगर आपने अब तक अपने WhatsApp को अपडेट नहीं किया है तो जरूर से अपने WhatsApp को अपडेट कर ले। और साथ ही में अगर आप WhatsApp के बीटा टेस्टर नहीं हैं तो आप WhatsApp के बीटा टेस्टर भी बन जाए, क्योंकि बीटा टेस्टर बनने का एक फायदा है कि जब भी कोई नया WhatsApp के ऊपर अपडेट आता है तो सबसे पहले बीटा टेस्टर्स को मिलता है, जिसकी वजह से नए नए फीचर का आनंद वो सबसे पहले उठा सकते हैं। तो गाइज जरूर से बीटा टेस्टर बन जाए, उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, तो आप मेरे चैनल के ऊपर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं किस तरीके से आपको बीटा टेस्टर बनना है, वो भी वहां पर मैंने आपको बताया है। तो गाइस यहाँ पर मैं WhatsApp के तीन अपडेट के बारे में बात कर रहा हूँ, तो जिसमें से सबसे पहला जो WhatsApp का अपडेट है, तो सबसे पहले देखिए आप जैसे यहाँ पर WhatsApp को ओपन करते हैं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर WhatsApp हमारा जब ओपन होता है तो यहाँ पर कुछ टाइम के लिए जो है तो WhatsApp का लोगो यहाँ पर जो है तो शो होता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं अपने स्क्रीन के ऊपर इसे बार बार चला रहा हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लोगो यहाँ पर एकदम सामने आता है। उसके बाद आपकी जो चैट्स है, आपकी जो WhatsApp की होम स्क्रीन है वो यहाँ पर ओपन होती है। तो गाइज ये जो अपडेट है ये इतना कमाल का नहीं है, यहाँ तक कि ये जो अपडेट है आपके WhatsApp को यहाँ पर थोड़ा हैंग भी कर सकता है। मतलब आप देख रहे हैं ना कि पहले कितना फास्ट WhatsApp ओपन होता था, लेकिन अब वो स्लो में WhatsApp ओपन हो रहा है, क्योंकि इसका जो पॉपअप जो इसके अंदर एक इफेक्ट डाला गया है इसके आइकॉन का, ये बिल्कुल भी अच्छा मुझे नहीं लगा। गाइस उसी के साथ साथ अगर हम दूसरे वो अपडेट की अगर बात अगर करें तो वो अपडेट आपको यहाँ पर स्टेटस सॉरी आपको ग्रुप के अंदर दिया गया है। आपको पहले क्या होता था कि कोई भी ग्रुप के अंदर कोई भी बंदा ऐड कर सकता था, लेकिन वहां पर पहले आपको एक ऑप्शन मिलता था कि एवरीवन, और उसके बाद डायरेक्ट आपको नोबडी का एक ऑप्शन मिलता था। बट गाइस यहाँ पर नोबडी वाले ऑप्शन को रिमूव कर दिया गया है। यहाँ पर आपको एक नया फीचर, एक नया अपडेट इसके अंदर दे दिया गया ग्रुप के अंदर, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये आ गया मैं सेटिंग के अंदर, सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर आ जाते हैं हम अकाउंट में। अकाउंट में आने के बाद फिर आ जाते हैं हम प्राइवेसी में। प्राइवेसी में आने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा है ग्रुप वाला एक ऑप्शन। आप जैसे ही ग्रुप पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक मिलता है एवरीवन का, मतलब कि एवरीवन के अंदर आपको यहाँ पर ऊपर दिख रहा है who can who can add me to groups. तो गाइस यहाँ पर अगर आप एवरीवन अगर कर देते हैं तो आपको कोई भी ग्रुप के अंदर ऐड कर सकता है। उसी के साथ साथ अगर आप my contact अगर करते हैं तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट ही आपको उनके ग्रुप के अंदर ऐड कर पाएंगे। और गाइस तीसरा जो फीचर है वो कुछ इस तरीके से है, my contact expect accept. तो गाइस जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि जितने कॉन्टैक्ट्स को आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे उतने कॉन्टैक्ट जो है तो आपको WhatsApp के ऊपर ऐड नहीं कर पाएंगे।
या फिर उतने कॉन्टैक्ट आपको व्हाट्सएप के ग्रुप के ऊपर ऐड कर लेंगे। तो गाइज ये था दो फीचर। अब गाइज मैं आपको बताऊंगा इसका तीसरा फीचर जो कि यहाँ पर स्टेटस के लिए है। तो गाइज स्टेटस के अंदर क्या होता था, जैसे कि अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पर स्टेटस के अंदर जितने भी स्टेटस है वो आपके ऊपर ही शो हो जाते थे, चाहे वो देखे हुए हो या ना हो। बट गाइज यहाँ पर अब एक फीचर यहाँ पर आ चुका है, जैसे आप अपने स्टेटस देखने के बाद या फिर स्टेटस को पहले ही अगर आप यहाँ पर लॉन्ग प्रेस अगर करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है म्यूट का। गाइस जैसे आप यहाँ पर इसे म्यूट करते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर से आपका जो स्टेटस है वो गायब हो चुका है, मतलब कि हाइड हो चुका है। तो गाइस आपके स्टेटस के अंदर ये हाइड वाला एक फीचर आ चुका है जो कि मुझे काफी कमाल का लगा। और आप भी मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर से बताइएगा कि इन तीनों अपडेट में से आपको सबसे अच्छा वाला अपडेट कौन सा मिला। तो गाइस आप बात करते हैं कि म्यूट अपडेट को हम किस तरीके से देखें। तो गाइस यहाँ पर दिख रहा है आपको एक एरो बना हुआ, आप जैसे एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका म्यूटेड अपडेट म्यूटेड जो स्टेटस है वो यहाँ पर आ जाएगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पर हाइड हो जाएगा। तो गाइस ये काफी कमाल का अपडेट है, मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर आप इसको फिर से अगर अनहाइड अगर करना चाहते हैं तो आपको उस पर लॉन्ग प्रेस कर करके रखना है, फिर इसको अनम्यूट कर देना है। उसके बाद आपका जो स्टेटस है वो यहाँ पर इजीली आ जाएगा, मतलब किसी ने स्टेटस अगर डाला तो उसका नाम इजीली आ जाएगा। तो गाइज ये थे व्हाट्सएप के तीन अपडेट। I hope कि आपको अच्छे लगे होंगे। जरूर से मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा और तीनों अपडेट में से कौन सा अपडेट आपको ज्यादा अच्छा लगा ये भी मुझे आप जरूर से बताइएगा। तो गाइज I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियोस मैं आपके लिए डेली लाता रहता हूं। And thanks for watching, bye bye.